त्यूर लोक में रहने वाला मानव, अगर धनवंतरी की पूजन करता है, धन तेरस के दिन कार्तिक महिने में पढ़ने वाली सुन्दर त्रियोद शीतिति को जो धनवंतरी की पूजन करेगा, उसके घर से लच्छमी कभी बाहर नहीं जाएं। बावण अविष्णु कहते हैं सुनो किसान। मैं आपको धनवंतरी पूजन का विदान ब बताता है। भगवान करते हैं किसान, सुन्दर कृष्ण पक्षिकी त्रियोदशी को कार्तिक के महिने में, धन्वंतरी देव का पूजन, धन्तेड़स का पूजन माना जाता है, सुनो किसान, एक सुन्दर भूमी पर, देसी गाय का गोवर से लीपन करकर, अगर गाय का गोवर ना मिले, सुन्दर जल से लीपन करकर, वहा एक सुन्दर चोक को पूर कर, आप सभी को ग्यात होगा, कि चोक पूर्ने में, रांगोली का प्रयोग नहीं होता, आप लोगों को मालुम होगा, चोक पूर्ने में, आता और हल्दी का प्रयोग होता है काय का प्रयोग होता है आटे और हल्दी का प्रयोग क्यों होता है क्योंकि आटा सम्रद्धी को बढ़ाता है लच्मी बेभाव को बढ़ाने वाली हल्दी होती है इसलिए जब चोग पूरा जाता है भूमी पर तो चोग पूरते समय आटा हल्द कर दिया जा कि बगवान विश्णु बता रहे हैं कितान को ढंके पूजन के पूजन का विद्धान प्रदार है उसके अनुसार आप लच्च्मी का पूजन धन्ते से का पूजनी ड़ः चवकी लगाँ चवरंग लगाँ पाटा लगाँ उस पाटे पर एक सुंदर लाल बंबस्त्र दारन कर देँ लाल बस्तर हे था थाली ले मै कुंकू से गिला करकर स्वस्थिक का निर्मान कर स्वस्थिक का निर्मान करकर स्वस्थिक का निर्मान करकर घर में अगर चांदी का सिक्का हो अगर चांदी का सिक्का नहीं हो चांदी का क्वाइन नहीं हो तो अपने घर का सिक्का दो का सिक्का पांच का सिक्का दस का सिक्का जो भी आपके घर में हो, वो क्वाइन लेगे, महारत, उसको थाली के अंदर रग दें, स्वस्तिक के ऊपर, फिर उसका इसमर्न करें, आटे के साथ दिये बनाएं, एक थाली में, एक पलेट में दख लें, घी के दिये बनाएं, और उसमें सुंदर बाती को लगादें, ध्या विबाती लगे, वो लंबी लगा, महारत, गी के दिये लगा दें साथ, साथो दिये को परजुलित कर लें, प्रगट कर लें, एक दिया तेल का लगा लें, तेल का जो दिया लगाया है, जहां पर आपने सिक्का रखा है, क्वाहिन रखा है, उसका लेप्ट हैंड, मतलब आ आप एससे बेटे हो तो आपका सीधा हाथ हाथ, कि यो और आप तेल-का दिया लग दें, और जो सात दिये आपने के लगाएं हें वो लच्मीजी के राइट END मतलब आपका LIF END हो गया लच्मी का राइट END आपका lose आपका उल्टा वहां पर साथो दिये जो आपने परजुलित करें हैं को प्लेट में रख़ाएं सुन्दर थाली जो आपने पूजन के तैयार करी है उसमें कुकू, रोली, हल्दी, अभीर, गुलाल, चंदन, मौली, लाल-धागा, मौली, अमर बिल के तुकड़े, कमल गट्टे, हल्दी की गांठ, सुन्दर भाव में उसको रखें, जल का पात, सुन्दर आनंद से, जो क्वाइन चांदी का और देसी क्वाइन आपने जो रखा है उसका जल से पूजन करें, लच्मी पूजन का समय अलग-अलग होता है पर धन्तेर कि पूजन का जो समय है वो प्रदोष काल से प्रारम हो जाता है, कब से प्रारम हो जाता है, प्रदोष क्योंकि शिव के द्वारा निर्मित है, लच्मी पूजन का भाव महाराच, क्वाइन का पूजन करें, कंकु आधिक से पूजन करने के बाद, दोनों सिक्कों को उठा इसको नगी प्रारम करते हैं और ऊसको लपेटे हैं कि फीर देशी षिक्क्रांप। थाली में उसको रख लें, फिर वापिस उस पर जल का छीटा देकर उसका पूजन करें हल्दी, रोली, मौली, चंदन, आदिक लगाकर सुंदर भाव से चावल को हल्दी में भिंगो लें और पीले चावल करकर, उल्टे हाथ में चावल लेकर, माता लच्मी के उपर जो दो सिक्के रखे हैं, उनका पूजन करें साथ में जब चावल छोड़ते जाएं, तो गणेश जी का भी स्मरण करते जाएं है। है, भावल छोड़ते जाएं, और भाबा सिविंति करते जाएं, माता लच्मी निविदं करते जाएं भगवान शिव काइस, नारायन का करे माता लचमी का स्मर्न करें रिदी सिद्धी के दाता भगवान श्री गणेजी महाराज का स्मर्न करें छोड़ते जब चावल पूर्ण छोड़ दे में पूजन पूरी तरह से हो जाए तब महाराज साथ सुंदर आनन्द से अमर बेल के तुकड़े कि अमर्बेल बरक्ष पर एक पील Aber की बेल चलती है पीली उसमें पत्ते नहीं होते हैं किसी भी बयाच पर डली एक उछ अमर्बेल कैला दे में गया अमर्बेल लकषमी मपूजअन में पूकी के लिए मकान के महमुरत के समय पर घ्रह प्रवेश के समय पर भहुट कारया का अमर बेल बिना पानी पड़े भी किसी भी विशेकर डाल दिया पनपती जाती बढ़ती चली जाती यृसे मर गड़تी जाथ ही? इसे हम अमरर हे गर में वेभष लच्मी बढ़ती जाए। और माता लच्मी के ऊपर उसे चड़ाना प्रारम कर दीजिए, साथ बार पिसी वी हल्दी वो सिक्कों पर चड़ा दें, अपनी मनो कामना करकर अपने घर में माता लच्मी को बिडाजमान करने के, जब हल्दी पून चड़ जाए, हाथ में कुंकु ले लीजिए, रोली ले ल हो, नहीं हो, शक्कर हो, गुड़ हो, मिश्री हो, जो भी आपके पास में हो, खड़ी सक्कर हो, वो भगवान को माता लच्मी को भोग रख दीजिए, अगर कुछ मीठा बना हो, तो मीठा रख दीजिए, माराज, घर में संपुर्न पूजन करकर आपके घर में जो देवाला पूजन करने के बाद, जो साथ दिये आपने प्लेट में रखे हैं, थाली में रखे हैं पूजन के लिए, घी के उन साथो दियों से माता लच्मी की आरती उतारी है। पूजन करी है, माता लच्मी से विंती करी है, मा, हम आपके पुत्र हैं, मा, आप हमारे घर का रस्ता भूल गई हो, मा, है वे बहु लच्मी, है धन लच्मी, है संतान लच्मी, है मा लच्मी, है धान लच्मी, आप हमारे घर में विराजमान, साथ दीप जो परजुलित करे उससे माता की आर्ती उतारिये, फिर माता को जोली पसार कर, प्रणाम करकर भूमी पर नमन करो, जब जोली पसार कर प्रणाम करें, जोली को अपनी और गिरा लें, और माता को नमन करकर, जो साथ दिये आपने लगाएं हैं, उन साथ दिये को अलग-अलग स्थान पर ले जाकर जो तेल का दिया लग रहा है उसके पास में फिर कहेंगे तेल का दिया माता लच्मी के उल्टे हाथ पर और घी का दिया माता लच्मी के सीधे हाथ मतलब जो सिक्के आपने रखे हैं उस सिक्के का उल्टा हाथ तेल का मतलब आपका सीधा हाथ होगा जहां तेल का दिया रखाएगा और जहां आपका उल्टा हाथ होगा आप भगवान नरेन के साथ में हमारे यां सदा विराजमान हो मा ऐसी कृपा कर दिए महाराज मा से विंती करकर बड़ा उस्साह बड़ा उमंग बड़ा आनंद रखना ये भाव रखना घर में भगवान विश्नु कहते हैं किसान से है किसान आपने अगर धन्वंतरी की हो उसका भी पूजन उसी दिन कर लेना चाहिए